आज फ्रेंड्स मैं बात करने वाला हूँ महामृत्युंजय मंत्र और क्यों मनाई जाती है महाशिवरात्रि, इन्हीं सब का आज मैं चर्चा करने वाला हूँ। ओम त्र्यंबकं यजामहे सुगंधिं पुष्टिवर्धनम् उर्वारुकमिव बन्धनान् मृत्योर्मुक्षीयमामृतात्। क्यों मनाई जाती है महाशिवरात्रि? फावन मास सावन जो फागुन मास की कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी चतुर्दशी को महाशिवरात्रि का त्योहार मनाया जाता है। महाशिवरात्रि शिव और शक्ति की मिलन की रात है। पौराणिक कथाओं के अनुसार महाशिवरात्रि के दिन शिव जी पहली बार प्रकट हुए थे। शिव का प्रकटय ज्योतिर्लिंग यानी अग्नि के शिवलिंग के जो शिवलिंग होता है रूप में था। ऐसे शिवलिंग जिसका न तो आदि था और न ही अंत। शिवलिंग का पता लगाने के लिए ब्रह्मा जी हंस के रूप में शिवलिंग के सबसे ऊपर भाग को देखने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन वह सफल नहीं हो पाए। वह शिवलिंग के सबसे ऊपरी भाग तक पहुंच ही नहीं पाए। दूसरी ओर भगवान भी वराह का रूप लेकर शिवलिंग का आधार ढूंढ रहे थे, लेकिन उन्हें भी आधार नहीं मिला। एक कथा यह भी है कि महाशिवरात्रि के दिन शिवलिंग विभिन्न चौसठ जगहों पर प्रकट हुए थे। उनमें से हमें केवल बारह जगह का नाम पता है। इन्हें हम बारह ज्योतिर्लिंग के नाम से जानते हैं। महाशिवरात्रि के दिन उज्जैन के महाकालेश्वर मंदिर में लोग दीप स्तंभ लगाते हैं। दीप स्तंभ इसलिए लगाते हैं ताकि लोग शिव जी के अग्नि वाले अनंत लिंग का अनुभव कर सकें। यह जो मूर्ति है उसका नाम लिंगोद्भव यानी जो लिंग से प्रकट हुए थे, ऐसा लिंग जिसकी न तो आदि है और न अंत है। ये था कथा। और फागुन मास में भारत के विभिन्न प्रमुख शिव मंदिरों में बहुत सारे आयोजन किए जाते हैं। आपके क्षेत्र में आयोजन किस प्रकार होता है कमेंट जरूर करिए। और भगवान भोलेनाथ भगवान भोलेनाथ का नाम लेकर लाइक जरूर करिए ताकि आपके जीवन में सफलता प्राप्त हो और खुशहाली आए। आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलेंगे एक नए कथा को लेकर। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।